तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो samsung के अंदर जो प्री इंस्टॉल samsung का मैसेज ऐप होता है दोस्तों, उसके अंदर के आपको छः टॉप फीचर या बोल सकते हैं छः बेस्ट फीचर बताने वाला हूँ, जिसको आप यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपको मज़ा आने वाला है। दोस्तों ये फीचर क्या है, क्या कहाँ मिलेंगे, कैसे यूज़ करना है, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ मैसेज के टॉप फीचर के बारे में। दोस्तों उसके लिए आपको ले चलता हूँ यहाँ Samsung Message app में। दोस्तों यहाँ पर आप samsung message को ऐप को खोल लेंगे तो यहाँ सबसे जो पहला हिडन फीचर बताने वाला हूँ वो है बहुत कमाल का। यहाँ पर आप मैसेज को शेड्यूल कर सकते हैं। कैसे, तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर मैंने एक मैसेज खोल लिया है और यहाँ पर आप देख रहे हैं किसी को कोई मैसेज भेजना है, लाइक अपने फ्रेंड को या कोई ऑफिस में या कोई कुछ भी मीटिंग हो, आपको एक मैसेज भेजना रहता है एक पर्टिकुलर टाइम में। लाइक आपको मॉर्निंग में सुबह आठ बजे कुछ मैसेज भेजना है या नाइट में भेजना है, तो अगर आप भूल जाते हैं तो आप यहाँ पर शेड्यूल सेट कर सकते हैं और ऑटोमेटिक उस टाइम पे वो मैसेज चले जाएगा। उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको पर्टिकुलर उस कन्वर्सेशन पे जाना है जिसको मैसेज भेजना है। उसके बाद आपको यहाँ पर प्लस वाला आइकन जो दिख रहा है इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ एक ऑप्शन मिल रहा है जिसका नाम है, आपको दिख रहा होगा शेड्यूल मैसेज, आपको दिख रहा होगा। आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले करंट डेट बता रहा होगा, आपको किस तारीख में भेजना है। लाइक मेरे को कल की डेट में भेजना है मॉर्निंग में, तो मैं यहाँ पर आ गया, कल की डेट में मॉर्निंग में मुझे भेजना है, सुबह छः बजे लगा दिया, शायद ये मैंने सुबह छः बजे लगा दिया। तो यहाँ पर आपको पर्टिकुलर उस डेट में उस टाइम पे लाइक किसी को हैप्पी बर्थडे बोलना, लाइक मेरे को मेरे को खुद को ही हैप्पी बोलना है, बर्थडे बोलना है, मेरा नाइनटीन को है तो मैंने खुद को ही अपना हैप्पी बर्थडे बोलना है। तो मैंने यहाँ पर लगाया रात बारह बजे का, नाइनटीन तारीख का बारह बज के बारह मिनट पे, मतलब मॉर्निंग पे मेरे पास सबसे पहले मैसेज चला है। यहाँ पर मैंने ये कर दिया, उसके बाद यहाँ पर डन कर दिया। डन करने के बाद आप देखेंगे will be send through उन्नीस अक्टूबर ये टाइम आ गया और यहाँ पर मैंने लिख दिया जो मैसेज भेजना है हैप्पी बर्थडे ब्रो, और मैंने यहाँ पर ये बटन दबा दिया सेंड का। अब आप देखेंगे ऊपर जो सेंडिंग का बटन है वहाँ पर आप देखेंगे एक घड़ी सी बनी आ गई, मतलब कि अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो वो आपको बता भी देगा this message is schedule, और ऊपर आपको दिखा भी रहा होगा कब मैसेज जाएगा, थर्सडे को जाएगा, नाइनटीन अगस्त को ये मैसेज यहाँ से चेंज सेंड हो जाएगा ऑटोमेटिक। तो बहुत ही कमाल का फीचर है, अगर आप किसी को शेड्यूल करके मैसेज भेजना चाहते हैं तो आप इस फीचर का यूज़ कर सकते हैं और आपको डेफिनेटली मज़ा आने आएगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड जो फीचर बताने वाला वाला बहुत ही कमाल का, वो भी बहुत अच्छा फीचर है दोस्तों। यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर जो भी आपकी कन्वर्सेशन, आपकी जो कन्वर्सेशन है, आप इसके पीछे का जो बैकग्राउंड है उसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर कोई कलर या अपनी कोई खुद की फ़ोटो गैलरी से उठा के लगा सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या होगा, यह जाना है थ्री डॉट्स पे। थ्री डॉट्स पे जाने के बाद आपको जाना होगा यहाँ पर कस्टमाइज चैट रूम, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से ऐसा ऑप्शन मिल जाएगा। बाय डिफ़ॉल्ट आपको इतने सारे यहाँ पर दिए गए, आप चाहें तो उसमें से कलर चुन लीजिए, नहीं तो आपको यहाँ गैलरी का ऑप्शन दिया है, आपको इसके गैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप गैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपकी सारी फ़ोटोज़ ओपन हो जाएंगी। आपको अपनी कोई सी भी फ़ोटो को या जिस फोटो को आपने अपने कन्वर्सेशन पे लगाना है आपको उस पर क्लिक कर लेना है और वहाँ पर आप देखेंगे पीछे आपके बैकग्राउंड में आ गई। यहाँ पर आप कैपेसिटी कर सकते हैं कि कितना उसकी कैपेसिटी रहे बबल की। दोस्तों ऊपर फ़ोटो लगाने के बाद यहाँ पर आप नीचे कंट्रास्ट सेट कर सकते हैं कि आपका जो, जो उसके अंदर फॉन्ट्स है उनके कंट्रास्ट कैसे रहे, तो आप यहाँ से कंट्रास्ट को सेट कर सकते हैं दोस्तों। ये हो गया दोस्तों सेकंड फीचर। दोस्तों थर्ड फीचर बताने वाला हूँ, वो भी बहुत ही कमाल का फीचर है दोस्तों। होता क्या है, आप देखेंगे यहाँ पर दिन भर में इतने सारे फालतू के मैसेज आते हैं, कुछ ऐसी कंपनियों के मैसेज आते हैं जो अननेसेसरी होते हैं, जिनको हम नहीं चाहते कि इनके कोई मैसेज आए तो हमें अलर्ट आए। बट दूसरे मैसेज तो आते हैं कि हम पूरे मैसेज ऐप को तो अलर्ट ऑफ नहीं कर सकते, बट एक पर्टिकुलर कन्वर्सेशन को भी आप यहाँ पर samsung के मैसेज ऐप में एक पर्टिकुलर कन्वर्सेशन को भी आप म्यूट कर सकते हैं कि अगर उस, उस कन्वर्सेशन से आपके पास कोई भी मैसेज आए तो वो आपको उसकी कोई भी नोटिफिकेशन ना दे, मतलब कि आपको रिंग ना करे या साउंड ना करे, बस मैसेज आ जाएगा साइलेंटली, या बोल सकते हैं आप उसको म्यूट कर सकते हैं। लाइक कैसे, ये मेरे पास कोई भी मान लीजिए ये मेरे पास कंपनी के मैसेज आ रहे हैं, मैंने इस पर क्लिक करा, मैं चाहता हूँ कि मैसेज मेरे पास बार बार आए, बार बार नहीं आए, और अगर आए तो मेरे पास म्यूट इसकी कन्वर्सेशन मुझे साउंड ना सुनाई दे, तो आपको उस पर क्लिक करके रखना है। और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन आपको दिख रहा है, चाहे तो आप यहाँ से भी इसको कर सकते हैं, अगर आपके पास ये वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप चाहें दूसरी तरीके से भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा, यहाँ जा रहा है थ्री डॉट्स पे, और यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर एक नोटिफिकेशन साइन बना हुआ है, आपको उस पर क्लिक करके यहाँ से हटा देना है, तो मतलब अब इसका साउंड आपके पास नहीं आने वाला दोस्तों। उसके बाद जो फोर्थ फीचर बताने वाला हूँ वो भी बहुत कमाल का है दोस्तों। यहाँ पर होता क्या है, कुछ ऐसे मैसेज होते हैं हमारे पास वो गलती से हमारे पास से डिलीट हो जाते हैं। लाइक मेरे पास ये मैसेज है, ये मैसेज मैंने खोला और ये गलती से मेरे पास से ये मैसेज डिलीट हो गया। आप देखेंगे मैसेज डिलीट हो गया, बट हम उसको रिकवर कैसे करें दोस्तों। Samsung Message ऐप में आपको एक ऑप्शन मिलता है जिसका नाम है रिसाइकिल बिन। वहाँ पर आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, उस ऐप उस उसको उस मैसेज को वापस रिकवर कर सकते हैं जिसको आपने इंस्टेंटली या गलती से आपसे डिलीट हो गया है, और उसको वापस अपने रिस्टोर कर सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या होगा, जाना है थ्री डॉट्स पे और यहाँ जाएंगे रिसाइकिल बिन का ऑप्शन मिल जाएगा आपको। देखेंगे रिसाइकिल बिन ऑप्शन मिल गया है। यहाँ पर जिस मैसेज को आपने गलती से डिलीट कर लिया उस पर जाना है, उसके बाद एडिट पर क्लिक करना है, उस मैसेज को पर्टिकुलर को सिलेक्ट करना है और नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रिस्टोर और डिलीट का। आप चाहें तो रिस्टोर करना चाहें तो रिस्टोर कर दीजिए और डिलीट करना चाहें तो वहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये भी बहुत ही अच्छा कमाल का फीचर है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों मैं बताने वाला हूँ फिफ्थ फीचर, वो भी बहुत ही अच्छा फीचर है दोस्तों। यहाँ पर होता क्या है दोस्तों, जैसा कि बहुत सारे मैसेज आते हैं अपने पास, बट कुछ कन्वर्सेशन ऐसी होती है जिसे हम इंपॉर्टेंट करना चाहते हैं, मतलब इंपॉर्टेंट रखना चाहते हैं कि जैसे ही इनका कोई भी मैसेज आए, जब भी मैं मैसेज ऐप में बोलूँ, मैसेज ऐप में जाऊँ, सबसे पहले उन्हीं का मैसेज दिखे, मतलब कि वो पिन हो जाए। तो आप यहाँ पर Samsung Message app में आप उसको पिन कर सकते हैं। तो जब भी कोई भी नोटिफिकेशन आएगा, चाहे बहुत पुराना भी हो जाएगा, बट आप जब भी मैसेज ऐप में जाएंगे तो वो कन्वर्सेशन आपको अपने टॉप पे दिखेगी। वो कैसे, तो आप देखेंगे लाइक मेरे को यही वाली कन्वर्सेशन में टॉप पे चाहिए, मेरे को यहाँ पर इसको क्लिक करके रखना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर मोर पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा पिन टू टॉप का, आपको दिख रहा होगा, आपको यहाँ पर इसको क्लिक करके रखना है। और यहाँ पर थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा पिन टू टॉप का। तो आप देखेंगे ये कन्वर्सेशन आपकी टॉप में आ चुकी है। और चाहें तो आप यहाँ पर कन्वर्सेशन में जाके भी इसको कर सकते थे। अगर आपको किसी कन्वर्सेशन को पिन करना है तो आपको उस कन्वर्सेशन में जाना है, थ्री डॉट्स में जाना है और यहाँ पर आपको मिल जाएगा। आप देख रहे हैं नोटिफिकेशन के बगल में आपको एक आइकन मिल रहा होगा, आपको उस पर क्लिक कर देंगे तो ये ऐप भी पिन हो जाएगा। आपको दिख रहे होंगे ये पिन, आपको नीचे साइड में निशान भी दिख रहा होगा, ये पिन्स के सारे यहाँ पर निशान दिख रहे होंगे दोस्तों। तो ये होता है पिन, जो कोई मैसेज पुराना भी हो जाएगा तो भी आपको यहाँ पर पिन में मिल जाएगा दोस्तों। उसके बाद जो सबसे लास्ट फीचर बोल सकते हैं सिक्स बताने वाला हूँ, वो है कैटेगरीज को लेकर दोस्तों। यहाँ पर आपको देखेंगे ऐड कैटेगरी का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, अपने फैमिली, ऑफिसेज या फिर जिसके भी आपके पास ज़्यादा मैसेज आते हैं आप वहाँ पर उस नाम से उसको बना लीजिए और उन कन्वर्सेशन को वहाँ पर आप पर्टिकुलर सेव कर सकते हैं। होगा क्या, जब भी उन कन्वर्सेशन से या बोल सकते हैं उन नंबर से आपके कोई भी मैसेज आएंगे वो अलग ही कैटेगराइज हो जाएंगे। आप देख रहे होंगे यहाँ पर मैंने फैमिली नाम से बना रखा है तो यहाँ कैटेगराइज हो जाएगा। अगर आपको किसी को भी ऐड पर करनी हो कोई कैटेगरी तो आपको ऐड पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको जैसे ऑफिस की कोई करना है तो आपने यहाँ पर डाला ऑफिस, ऑफिस करने का डन करेंगे तो यहाँ पर आपको चूज़ करने को बोलेगा कौन सी कन्वर्सेशन को आपको वहाँ पर डालना है। तो लाइक मैंने यहीं पर ऐसी कोई भी कन्वर्सेशन को चूज़ कर लिया और आपको यहाँ से डन कर दिया है। तो आप देखेंगे मैंने यहाँ पर ऑफिस नाम से कैटेगरी बनाई है और नीचे मैंने यहाँ चूज़ कर लिया तो कन्वर्सेशन यहाँ पर ऑटोमेटिक दिख जाएगी। और चाहे तो आप बाद में भी यहाँ से कन्वर्सेशन को ऐड कर सकते हैं, जिससे होगा क्या कि बार बार आपको सारे मैसेज भी ढूंढना नहीं पड़ेंगे, पर्टिकुलर कन्वर्सेशन को आप डायरेक्ट यहाँ पर जाके कैटेगरी में जाके उन मैसेज को देख पाएंगे दोस्तों। ये भी बहुत ही शानदार फीचर है। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्ट Comment करके पूछ सकते हैं या डायरेक्ट मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। तो थैंक यू.